दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि railway station या फिर train में हम लोग अपने mobile phone या camera से फोटोग्राफी कर सकते हैं या नहीं, वीडियो बना सकते हैं या नहीं तो railway station पर फोटोग्राफी करने के क्या policy हैं, क्या rules हैं, क्या हमें permission लेना पड़ता है या इसके लिए कुछ charges है, commissions हैं, कैसे हम फोटोग्राफी कर सकते हैं या फिर फोटोग्राफी allowed है या नहीं है, ये भी पूरा जनकारी मैं आपको बिल्कुल यहां पर बहुत clearly देने वाला हूं, ताकि मन में कोई doubt ना रहे आपके, हो सरे लोगों ने comment किया है, तो आज मैं आपका confusion दूर करता हूं, देखिए, Google पर मैं search कर रहा हूं, photography policy railway, तो सबसे पहला देखिए, Indianrailway.gov.in का एक official website है railway का, मैं इसके उपर में click कर रहा हूं, अब railway का एक PDF file है, इसको मैं download पहले कर लेता हूं, चल यह यह जो है आपका railway का जो file है, PDF मैंने इसको download कर लिया, आप इस file के माध्यम से मैं आपको समझाता हूं, policy guideline on steel video photography in railway subject, ठीक है, चुकि आज के समय में बहुत सारे लोग जो है, mobile phones वगेरा यूच कर रहे हैं, ठीक है, पहले तो इतना नहीं होता था, तो railway ने इसमें आपको कुछ छूट दे दिया है, पहले तो छूट नहीं था, लेकिन अब आपको थोड़ा छूट यहां मिल गया है, relaxation मिला हुआ है, ठीक है, यहां देखिए तीसरा point है, उसका यह जो है, मैं आपको यहां पर बता रहा हूं, देखिए कोई भी जो इंडिया का रहन वाला व्यक्ती है, उसको रेले एस्टेशन या प्लेटफॉर्म पर फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करने के लिए परमीशन लेने की यहां पर जरूरत नहीं, आप अपने मोबाइल फोन, कैमरा या फिर स्मॉल डिजिटल कैमरा से फोटोग्राफी कर सकते हो, जो भ अपने खुसी से अपने लिए जो है यह कर सकते हो, पैसा कमाने के प्रपस से नहीं, ठीक है, और यही नहीं, यहां पर अगर आप फोटोग्राफी करते हो, आप से उसी समय डिमांड किया जाता है, आपके सिटीजन सिफ के बारे में कोई आईडी पुरूफ मांगा जाता है तो आप उसको दिखाओगे, स्टेशन डिरेक्टर को, या फिर सुप्रिटेंडेंट को, ठीक है, तो यह आप फोटोग्राफी कर रहे हो, तो आईडी पुरूफ मांगे जाने पर आपको वहां पर सो करना होगा, तो इसके लिए आपको प्रमिशन की जरूरत यहां पर नही अजरा बात है, कि आपको कोई भी आपके चलते, कोई भी यात्री को परसानी ना हो, इसके बाद यह बी पॉइंट देखिए, यहां पर क्या है कि जब भी आप फोटोग्राफी कर रहे हो, या फिर वीडियो ग्राफी कर रहे हो, तो आपके पास वैलिट टिकट होना एसा नहीं कि बीना मतलब का आप घूश गए हो, बीना टिकट का फ्लेटफरॉम पर या ट्रेन में ऐसा नहीं, आपके पास अगर आप कहीं जा रहे हो, तो ट्रेन का टिकट होना चाहिए, या अगर आप प्लेटफरॉम में हो, तो आपके पास कम से कम फ्लेटफरॉम का टि दिखाना होगा ठीक है अगर डिमांड करते हैं तो वह आपको टिकट दिखाना होगा उसके बाद सी है अगर मानली जी कोई इंडियन जनरलिस्ट है अगर वो कुछ सुटिंग करना चाते हैं ठीक है अपने कोई प्रोफेशनल एक्विप्मेंट कैमरा वगारा उनके पास है त ठीक है अगर वो फोटोग्राफी करना चाते हैं ठीक है कोई सोसल कोज के चलते तो उनको कोई प्रमिशन का यहां पर खास जरूरत ने पड़ेगी उनको फ्री ओप कॉस्ट जो है वो कर सकते हैं फोटोग्राफी ठीक है जो डी आरेम है उनके जो प्रमिशन है उनकी बातों को नको मानना होगा ठीक है फोटोगराफी ये वो रेलवे सुप्रविजन में जो है होगा वहाँ पर उनके देख रेख में वहाँ पर होगा ठीक है अगर कोई फोटोगराफी कर रहा है professional equipment या camera बड़े-बड़े camera के साथ उसको जो है commercial के रूप में माना जाएगा ठीक है मान लिजे बहुत-बहुत बड़े-बड़े directors actors होते हैं वो लोग अपना फिलीम-फिलीम बनाते हैं railway station या train में तो वो तो commercial होता है तो उसके लिए चार्ज वगेड़ा वहाँ पर देना पर सकता है और उनको permission वहाँ पर लेना होगा पूरे safety और security के साथ security precautions के साथ जो है वहाँ photography उनको करना होगा ठीक है commercial purpose से अगर आप photography करना चाहते हो तो वह आपका उसमें आपको फीस वगेड़ा देना पड़ेगा कोई भी photography आप जो है कोई भी बैन एडिया है railway का वहाँ पर नहीं कर सकते हो ठीक है आपको यह ensure करना है कि आप safe जगप नहीं करोगे security के साथ करोगे और कोई भी किसी को तकलीफ नहों आपके फोटोग्राफी वीडियोग्राफी के चलते हैं यह चीज़ को ध्यान रखना है ऐसा नहीं के railway के पट्री पर बना लिए platform के किनाड़े बना लिए जिससे कि आपके दिक्कत हो जाए आपको कुछ प्रॉब्लम हो जाए उसके चलते हैं वो काम नहीं करना है बिल्कुल वो बिल्कुल strictly मना है कभी भी जो है ट्रेन में आप ऐसा नहीं किजिए एक लटक के जो है गेट पर खड़ा है फोटोग्राफी कर रहे हो यह सब बिल्कुल risky है और यह सब बिल्कुल allowed नहीं है याद रखिए तो कुल मिलाकर जो आम पब्लिक के लिए है जो आम लोग होते हैं उनको कोई permission लेने की जोत नहीं है जैसा कि मैंने आपको बताया आप non commercial purpose के लिए अपने परिवार के लिए अपने यादगार के लिए फोटो ले सकते हो वीडियोग्राफिक कर सकते हो लेकिन विल्कुल safety के साथ कोई भी गलत जो है आपको जगह पर जाके फोटोग्राफिक नहीं करना है किसी को परसान नहीं करना है थैंक्यों दोस्तों